हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस लर्निंग प्लेटफॉर्म BSc Bio Wallah में। स्टूडेंट, आज इस लेक्चर में हम लोग BSc 6th Semester यानी कि थर्ड ईयर के जूलॉजी के फर्स्ट पेपर के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन या आप कह सकते हैं कि Guess Paper के बारे में आपके साथ डिस्कशन करेंगे। यानी कि 2024 में जो आपका एग्ज़ाम होने वाला है, ठीक है, वैसे तो अभी पूर्वांचल विश्वविद्यालय की तरफ से जो टाइम टेबल है वो इशू कर दिया गया है, तो उन बच्चों का जिनका 6 सेमेस्टर का एग्ज़ाम होने वाला है, ठीक है, अप्रैल में जिसका होगा, वो बच्चे ज़्यादातर ध्यान देंगे, ठीक है, ये जूलॉजी के फर्स्ट पेपर के, ठीक है, इम्पॉर्टेंट जिसमें आपके इवोल्यूशन के बारे में दिया गया है, ठीक है, सॉरी ओरिजिन ऑफ लाइफ्स के बारे में दिया गया है, ठीक। तो वो स्टूडेंट थोड़ा ध्यान देंगे कि किस प्रकार से क्वेश्चन आपके पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो जूलॉजी फर्स्ट पेपर की बात हम लोग करेंगे। नेक्स्ट लेक्चर में आपको सेकंड पेपर का हम Guess Paper या फिर आप कह सकते हैं कि जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन होगा आपको हम नेक्स्ट वीडियो में दे देंगे। तो देखिए स्टूडेंट, आपको पता है जो आपका यूनिट है वो 8 यूनिट, आपका जो सिलेबस है वो 8 यूनिट में डिवाइड किया गया है, ठीक है, जिसमें से पहले यूनिट से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि लैमार्किज्म क्या है या डार्विनिज्म क्या है, ठीक है। लैमार्किज्म और डार्विनिज्म के बारे में आपको उसके थियरी के बारे में आपसे पूछा जा सकता है, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन में पूछा जा सकता है ये, ठीक है। यानी कि आपको 5 नंबर वाले या फिर 7 नंबर वाले जो सेक्शन बी होता है, ठीक है, सेक्शन बी, उसमें ये क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है। तो ये दोनों क्वेश्चन आप लोग मार्क कर लीजिएगा। और स्टूडेंट आपसे 2 नंबर के क्वेश्चन में पूछे जा सकते हैं, जैसे को इवोल्यूशन क्या होता है, पैरेलल इवोल्यूशन क्या होता है, कन्वर्जेंट इवोल्यूशन क्या होता है, डाइवर्जेंट इवोल्यूशन क्या होता है। तो इसमें से आपको एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन 2 नंबर यानी कि सेक्शन ए में देखने को मिल सकता है, क्योंकि वहाँ पे 10 क्वेश्चन होते हैं, तो एक क्वेश्चन यहाँ से आपको इस लाइन से ज़रूर देखने को मिलेगा। आप जिस भी यूनिवर्सिटी से, आपके लिए ये जो पेपर बनाया गया है ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट होगा, ठीक है। और स्टूडेंट जो सेक्शन बी है उसमें हो सकता है आपको मॉडर्न सिंथेटिक थियरी आपसे पूछ दिया जाए। अगर आपसे मॉडर्न सिंथेटिक थियरी नहीं पूछता है तो आपको हैर्डी वेनबर्ग इक्विलिब्रियम आपसे पूछ सकता है, या थियरी जिसको बोल सकते हैं वो आपसे पूछ सकता है। तो आप ये दोनों क्वेश्चन जरूर से तैयार करिएगा, हो सकता है कि दोनों क्वेश्चन आपको मिल सकते हैं सेक्शन बी में, या एक क्वेश्चन आपको देखने को जरूर मिलेगा। और आपको स्टूडेंट पता ही है कि जो फर्स्ट सेक्शन होता है सेक्शन ए, उसमें संख्या मतलब जो क्वेश्चन की संख्या होती है वो ज़्यादा होती है और सारे क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना पड़ता है, ठीक है। तो वहाँ पे आपको माइक्रो इवोल्यूशन और मैक्रो इवोल्यूशन आपसे पूछ सकता है, ठीक है, मैक्रो इवोल्यूशन और माइक्रो इवोल्यूशन।
साथ ही स्टूडेंट आपने वहाँ पे देखा होगा पैटर्न ऑफ इवोल्यूशन दिया गया है, ठीक है, जिसमें म्यूटेशन, सिलेक्शन, जेनेटिक ड्रिफ्ट, ये सारे क्वेश्चन एक ही टॉपिक के अंतर्गत आते हैं। अब ये टॉपिक आपसे हो सकता है कि दो नंबर के क्वेश्चन में अलग-अलग से पूछ सकता है कि भाई म्यूटेशन क्या होता है, जेनेटिक ड्रिफ्ट क्या होता है, सिलेक्शन क्या होता है, आर्टिफिशियल सिलेक्शन क्या होता है, सेक्सुअल सिलेक्शन क्या होता है, नेचुरल सिलेक्शन क्या होता है। तो ये सब चीज़ें आपको इसी में आ जाएगी, आप उसको पढ़ लीजिएगा। और स्टूडेंट आप लोग ध्यान दीजिएगा, आपके बीएससी जो 6 सेमेस्टर है फर्स्ट पेपर का कंप्लीट पीडीएफ 8 यूनिट का, ठीक है, हमारे पास बन चुका है। अगर आप चाहते हैं कि आपको पीडीएफ चाहिए तो आप सिर्फ 99 रुपीज़ में, ठीक है, उस बैच को परचेस कर सकते हैं, जिसमें आपकी उसकी कोई क्लासेस नहीं मिलेगी, केवल ही केवल आपको पीडीएफ मिलेगी, ठीक है। और आप लोग देख रहे हैं कि मैम आपकी क्लासेस धीरे धीरे ले ही रही है, ठीक है। तो पूर्वांचल विश्वविद्यालय के स्टूडेंट या उसके अलावा जिसका एग्ज़ाम जुलाई में या सॉरी मई में या जून में होगा, तो वो बच्चे पेड बैच ले सकते हैं, यानी कि जो 279 का है, ठीक है, जहाँ पे आपको उसका पूरा पीडीएफ और लेक्चर भी मिल जाएगा, ठीक है। और जो बच्चे चाहते हैं केवल आपको, अ, पेपर सॉरी वो दे दिया जाए, क्या बोलते हैं उसको, हाँ, नोट्स दे दिया जाए, तो 99 रुपीज़ में फर्स्ट पेपर को परचेस कर सकते हैं। हालांकि सेकेंड पेपर जो हम लोग बनाएंगे, जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन होगा, पूर्वांचल विश्वविद्यालय के बच्चे उस बैच को भी ले सकते हैं मात्र सिर्फ 99 रुपीज़ में। लेकिन उसमें क्या होगा, केवल उसी क्वेश्चन का आंसर मिलेगा जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, जो आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, जो आपके एग्ज़ाम में पूछे जा सकते हैं। तो उस क्वेश्चन को वहाँ पे यानी कि उसका आंसर आपको लिखा रहेगा और वो आपको एक पेपर आप कह सकते हैं कि आपको आपके सिलेबस से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकाल लिए गए जो आपके एग्ज़ाम में देखने को मिलेगा, ठीक है। तो आप उसको ले सकते हैं, ठीक है। और अगर आप बॉटनी का लेना चाहते हैं, ठीक है, तो बॉटनी का भी परचेस कर सकते हैं और फर्स्ट सेकंड दोनों का, ठीक है। चलिए, आपसे पूछा जा सकता है तीसरे यूनिट से क्वेश्चन, यानी कि यूनिट वाइज तो क्वेश्चन आएगा नहीं, क्वेश्चन चाहे जैसे आपसे पूछ लिया जाएगा, लेकिन थर्ड यूनिट में आपका क्वेश्चन बनता है फॉसिल क्या होता है, फॉसिलाइजेशन क्या होता है और इसका टाइप्स आपसे पूछे जा सकते हैं। इन सारे क्वेश्चन का जितना क्वेश्चन आपको लिखाया गया है इस वाले में, ठीक है, इन सारे क्वेश्चन का आंसर आपको जो जूलॉजी का पीडीएफ है उसमें आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो आज सारे पीडीएफ अपलोड हो चुके हैं, ठीक है, जिसको लेना है वो बैच को ज्वाइन कर सकता है। बैच ज्वाइन करने की प्रोसेस आपको पता ही है, सिंपली आपको पेमेंट करना है, उसका स्क्रीनशॉट भेज देना है। इनकी स्क्रीनशॉट भेजने के साथ साथ आपको अपना ईमेल आईडी भेज देना है। हम आपको एक लिंक प्रोवाइड करेंगे, जैसे आप उस लिंक को क्लिक करेंगे तो आपसे ईमेल आईडी मांगेगा, जो ईमेल आईडी आप हमको भेजे हैं उसी ईमेल आईडी को क्लिक करके आप हमको रिक्वेस्ट भेज देंगे। हमारे पास अगर पेमेंट का स्टेटस आ जाएगा, मतलब सॉरी स्क्रीनशॉट आ जाएगा तो हम आपको भेज देंगे और आपको एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि फाइलोजेनी हार्ट्स क्या होता है, इसके बारे में डिटेल से आप डिस्कस करने के लिए दे सकता है। दो नंबर के क्वेश्चन में और क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है कि स्पीसिएशन क्या होता है, मास एक्सटेंशन क्या होता है, ठीक है। या आपसे पूछ सकता है कि मोड ऑफ स्पीसिएशन क्या होता है, जिसमें आपका एरोपैट्रिक और सिम्पैट्रिक आता है, ठीक है। तो ये दो नंबर के क्वेश्चन में हो सकता है आपको देखने को मिले। फिर आपका एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि गैमेटोजेनेसिस प्रोसेस को फर्टिलाइजेशन को डिटेल से बताने का, यानी कि प्रोसेस ऑफ गैमेटोजेनेसिस और फर्टिलाइजेशन, ठीक है। फीमेल किस में किस प्रकार से गैमेट का फॉर्मेशन होता है, मेल्स में कैसे होता है, ठीक है, और इसके फर्दर फर्टिलाइजेशन कैसे होता है, ये आपसे पूछा जा सकता है। फिर आपसे पूछ सकता है कि फेड मैप क्या होता है, सेल एडेशन क्या होता है, मार्फोजेनेसिस क्या होता है, ये आपसे पूछ सकता है, ठीक। फिर आपसे गैस्ट्रुलेशन पूछ सकता है कि प्रोसेस ऑफ गैस्ट्रुलेशन किस प्रकार से होता है, ये चीज़ें आपसे पूछ सकता है। फिर आपसे पूछ सकता है कि किस प्रकार से जीन का डेवलपमेंट होता है, ये क्वेश्चन भी आप लोग तैयार कर लीजिएगा। फिर यहाँ से दो नंबर का क्वेश्चन आपसे पूछा जा सक-, जा सकता है कि स्टेम सेल क्या होता है, रीजनरेशन क्या होता है और मेटामॉर्फोसिस क्या होता है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। स्टूडेंट दस, दस नंबर के क्वेश्चन में एक क्वेश्चन सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका आता है कि early development of vertebrate, vertebrate में किस प्रकार से अर्ली डेवलपमेंट होता है फिश में, ठीक है, यानी कि वर्टिब्रेट में, फिश में, मैमल में और बर्ड में, ठीक है, किस प्रकार से उन लोग का अर्ली यानी कि एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट कैसे कैसे होता है, ये सब चीज़ें आपसे पूछ सकता है। फिर, फिर आपसे हो सकता है कि ह्यूमन में उसी क्वेश्चन में, फिर दस नंबर वाले क्वेश्चन में आपसे पूछ सकता है कि किस प्रकार से किडनी का डेवलपमेंट होता है, आई का डेवलपमेंट होता है, लिम्ब का किस प्रकार से डेवलपमेंट होता है, ये आपसे वहाँ पे पूछ सकता है। फिर आपसे पूछ सकता है कि रीजनरेशन इन मैमल्स, मैमल में किस प्रकार से रीजनरेशन होता है, ठीक है, ये सब आपसे पूछ सकता है क्वेश्चन, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। तो ये सब क्वेश्चन आप लोग तैयार कर लीजिएगा, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है, क्वेश्चन इसी से पूछेगा, क्योंकि आपके सिलेबस का पैटर्न देखते हुए दो घंटे की पेपर होगी, आपको पता ही है, ठीक है, जिसमें से पहला सेक्शन में आपको दस दस के दस क्वेश्चन आपको अटेंड करना है, सेकंड में शायद आपको पाँच क्वेश्चन अटेंड करना होता है और लास्ट वाले में शायद आपको एक क्वेश्चन अटेंड करना होता है। तो उस अकॉर्डिंग आपकी बना दी गई है, ठीक है, आप लोग इसको तैयार कर लीजिएगा, इससे आपके सारे क्वेश्चन के आंसर मिल जाएंगे। पीडीएफ आप लोग अगर परचेस कर लेते हैं तो आपका एग्जाम और भी अच्छा हो जाएगा, क्योंकि आपको उसका सुटेबल आंसर भी मिल जाएगा, ठीक है। सेकेंड पेपर का भी हम लोग आपके साथ पेपर डिस्कस कर लेंगे, साथ ही साथ बॉटनी के फर्स्ट पेपर का, बॉटनी के सेकेंड पेपर का, ठीक है, सारा कुछ कर लेंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक।